सलीमा झारखंड के एक ऐसे गांव से आती हैं जिसका नाम भी कोई नहीं जानता था। बहुत छोटी थी जब पिता का हाथ पकड़कर उनके साथ एक ऊबड़-खाबड़ मैदान में जाया करती थी, जहां उनके पिता बांस की बनी हॉकी स्टिक से हॉकी खेला करते थे और वो बस वहां खड़े होकर अपने पिता को खेलते देखा करती थी। फिर धीरे धीरे जैसे वो बड़ी हुई उन्होंने भी खेलना शुरू कर दिया, पर उस वक्त हॉकी बस इसलिए खेला करती थी कि मैच जीतने के बाद उन्हें बकरा या मुर्गा इनाम के तौर पर मिल जाएगा, जिससे उनके परिवार को थोड़ी राहत मिल जाएगी और उन्हें घर पर खाने में क्या बनाना है कम से कम एक दिन के लिए तो ये नहीं सोचना पड़ेगा। उस वक्त उन्हें ये नहीं पता था कि एक दिन वो भारतीय महिला हॉकी टीम की स्टार बन जाएंगी। सलीमा झारखंड के सिमडेगा जिला मुख्यालय से करीब तीस किलोमीटर दूर पिथरा पंचायत के छोटे से गांव बड़की छापर में रहा करती थी और उन्होंने उसी ऊबड़ खाबड़ मैदान पर हाथ से बनी बांस की स्टिक व बॉल से खेलना शुरू किया था, जिससे उनके पिताजी खेला करते थे और वो उन्हें बस उस मैदान के पास खड़े होकर देखा करती थी। उस वक्त इनके परिवार की स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। कभी कभी जब घर पर खाने के लिए कुछ नहीं होता था तो इनके घर वाले किसी पक्षी या किसी जानवर के शिकार के लिए जाया करते थे। अगर शिकार मिल जाता था तो उसे पकाकर घर पर खाना बनता था और जब नहीं मिलता था तब वो लोग ऐसे ही सिर्फ चावल बनाकर खा लिया करते थे। घर के नाम पर तो उनके पास एक छप्पर था, उसी में वो लोग रहा करते थे। सलीमा के पिता सुलक्षण टेटे ही सलीमा के पहले गुरु हैं। उन्हीं से सलीमा ने हॉकी खेलना सीखा। सलीमा जिले की पहली बेटी हैं जिसने यहाँ तक का सफर तय किया है। वो दो हज़ार सोलह में पहली बार जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के लिए चुनी गई और अंडर अठारह एशिया कप के लिए जूनियर भारतीय महिला टीम में उनको उपकप्तान भी बनाया गया था। दो हज़ार सोलह नवंबर में सीनियर महिला टीम के लिए सलीमा चुनी गई और पहली बार देश से बाहर ऑस्ट्रेलिया खेलने गई। दो हज़ार उन्नीस में यूथ ओलंपिक में वो जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान बनी। टीम सिल्वर मेडल जीत कर लौटी थी। दो हज़ार उन्नीस में ही उनकी प्रतिभा का लोहा मानते हुए हॉकी बोर्ड ने उनका चयन सीनियर भारतीय महिला हॉकी टीम में स्थायी खिलाड़ी के तौर पर कर लिया। तब से लेकर आज तक salima tete कई राष्ट्रीय प्रतियोगिता में झारखंड और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भारतीय टीम की ओर से खेलती रही हैं। दो हज़ार इक्कीस में सलीमा ओलंपिक खेलने गई। ये उनके परिवार और उनके गांव, उनके जिले और पूरे देश के लिए गर्व की बात थी। उनके परिवार में सभी इस बात से बहुत खुश थे कि वो खेलने जा रही हैं, पर अगर वो किसी बात से दुखी थे तो इस बात से थे कि उनके घर में टीवी सेट नहीं है जिससे वो सलीमा को टीवी पर मैच खेलते हुए देख पाए। सलीमा ने दो हज़ार इक्कीस में मैच खेला, पर उनके परिवार में से किसी ने भी उन्हें खेलते हुए नहीं देखा। सलीमा अगर आज यहाँ पर हैं तो इसमें उनके पूरे परिवार ने उनका सहयोग किया है। अगर उनका परिवार उनका सहयोग नहीं करता तो वो कभी यहाँ तक नहीं पहुँच सकती थी। गरीबी की मार झेल रहे सलीमा के पूरे परिवार के हर व्यक्ति ने अपनी पूरी जिम्मेदारी निभाई है। salima tete को कहीं भेजने के लिए कई बार परिवार के पास पैसा नहीं रहता था। ऐसी स्थिति में सुलक्षण टेटे सलीमा के पिता लोगों से पैसा उधार लेकर salima tete को देते थे और फिर बाद में मजदूरी करके वो उधार लिए हुए पैसे चुकाया करते थे। कई बार तो ऐसी स्थिति भी सामने आ जाती थी जब लोग पैसे उधार देने से मना कर देते थे। सलीमा की बड़ी बहन दिल्ली में नौकरी किया करती थी, वो भी सलीमा के लिए पैसे भेजा करती थी, तब जाकर सलीमा कहीं खेलने जा पाया करती थी। सलीमा के सपने पूरे करने के लिए उनके परिवार ने अपना पेट काटा है और कभी किसी ने खुद के लिए कोई सपना नहीं देखा, ना ही अपने बारे में कभी कुछ सोचा है। सबने बस सलीमा के सपने को ही अपना सपना बना लिया था और उसके लिए ही जी जान लगा दी। salima tete को आसमान की इस ऊंचाई तक पहुंचाने में उनके परिवार ने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया और सलीमा ने भी कभी अपने परिवार को निराश नहीं किया। उन्होंने भी अपने और अपने पूरे परिवार का सपना सच करने में अपनी जान लगा दी। सलीमा का परिवार आज बस उस छप्पर में नहीं रहता, उनका परिवार आज भी एक मिट्टी के कच्चे मकान में रहा करता है। उनके माँ बाप और भाई आज भी खेती किया करते हैं और खुद से ही खेतों में जुताई और बुआई किया करते हैं। सलीमा जहाँ से उठकर आई हैं और जिस तरह का खेल रही हैं वो काबिले तारीफ है, क्योंकि ऐसी स्थिति में लोग कहाँ ही ये सब सोच पाते हैं। उनका मेजर कंसर्न यही रहता है कि उन्हें खाने के लिए दो वक्त का खाना मिल जाए। सलीमा के सपनों के आड़े कोई नहीं आ पाया। उनके पिता और उनका पूरा परिवार हर मुसीबत का सामना करने के लिए हमेशा उनसे आगे चट्टान बनकर खड़े रहे। शायद यही वजह है जिसकी वजह से सलीमा ने कभी हार नहीं मानी, वो कभी टूटी और घबराई नहीं। Youth icon of India Salima और उनके पूरे परिवार को सलाम करता है। Youth icon of India में आज के लिए बस इतना ही। ऐसी ही और कहानियों को जानने के लिए देखते रहें Youth Icon of India. आपको हमारी आज की कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।